चार वर्ष और छे मा का समय पूरा हो गया है। उत्रप्रदेश में उत्तम प्रदेश बनाने के लिए वा जनता को हर प्रकार की सहुलियत दिलाने के लिए कई उजनाएं बनाई गई। मैं इसी कड़ी में योगी सरकार के साड़े चार साल पूरे होने पर हमारी आगरा समवादाता ममता भारदवाज ने लोगों के पी जाकर जरता की राय जानी और उत्रप्रदेश सरकार के साड़े चार साल के कारकाल से किस वर को कितना लाब मिला है इस पर जनता से चर्चा तो आईए हम इस इन योजनाओं के बारे में जानने के लिए जंता के बीच आचुके हैं और जनता यूपी सरकार से जो साड़े चार साल पूरे हो चके हैं उससे कितना खोस है और क्या मानती है किस तरह का जनता को रुजहाब है जनता का कि सरकार के जो साड़े चार साल में जनता के लिए सरकार ने क्या कुछ किया हमारे साथ यहां मौजूद है सम्शाबाद रोड पर हमारे साथ यहां एक बा आपको क्या कुछ लाब मिला आप बुज़र्ग हैं आपको क्या फाइदा मिला सरकार से मुझे मकान की सरफसिटी नहीं मिली अभी तो और वाई काम देंदे हो गए खराब एक रुपे में 25 पैसे बाइसे पार काम चल लाएं चौनिवर काम चल लाएं और बाकी काम खराब हो गए और एक बात और है को और मेंट से मतला रोकेष्ट करना चाहता हूं कि यह बेनामा जब होते हैं आदमी के तो एक एक चार चार अड़ाब लेते हैं उसका तैसील को उसका स्वालेस नेकाना चाहिए कि मतलब वेनामा दूश्य कर नहों तूश्य गरीब आदि का कुछ मतलब उसमें रुकावट नहीं आए क्या मानते हैं योगी सरकार में जो मामले हैं इस तरह के गुटाले के मामले हैं जो फर्जी बाड़े के मामले वो बढ़ रहे हैं यह तो भी जब भी सरकार चल लिए जब भी है बसपागी सरकार ती जब भी था और उसकी सपागी सरकार ती जब भी था यह किस भी सरकार बं में एंहों कि इनको मकान के लिए सब्सिड़ी अब तक नहीं आई कि योगी सरकार के 4-6 महीने पूरे हो चुके हैं तो देखने वाली बात है कि जब 4-6 महीने पूरे वह चुके और सरकार जाने में उसमें उनली 6 महीने और रह चुके हैं बाकी और अब तक इनको मकान की जो सबसेडी है बाबा के द्वारा बताया रहा है कि साथ तो पर इनकी अब तक सबसेडी नहीं आई है हमारे साथ यूबा मौझूद है हम इन से बात करते हैं और इनको रोजगार का किस तरह से लाब मिल है क्या कुछ इनको रोजगार मिला तो जिसरे आप यूबा है तो योगी सरकार के आज 4.5 साल पूरे हो चुक है आपको क्या कुछ लाब मिला यह मैं बुच्छ नहीं हमारे निढाम आता का जुदे का यह बास हुर आता ही नहीं धीन है मैंक क्या करा रहे है कि अब तो आप तो प्रदान जी के द्वारा भी अब तक कोई रासन कार्ड इस्साइब कुछ भी नहीं हुआ पने भाईया है उनका नाम नरेल उपाते है रिजरी गाम में और हमारी रवी प्रदान जी है और में वहनों ने ले तो रखा है लेकिन कहती है कि अब में होती है दिन देरी अभी तो हमें कोई लाब नहीं मिला है और चार साल पूरे हो गए अब और कितने दिन का इंतिया रहे हैं नहीं मिला है अपको कुछ नहीं मिला है और इनको क्या कुछ लाब मिला इनको क्या मिला या नहीं मिला इनसे बात करते हैं जितेंद्र योगी सरकार के साड़े चार साल जोड़ना सायद ही एक नेमानी होगी मेरे खायाव को बेरोजगारी बहुत बढ़ चुकी है सरकार के पास कोई भी इंतर्याम निए हर सीज में फ्रेल है प्रिजेबी सरकार सिर्फ कागजों तक ही सीमित है पेरोजगारी दिजिए किसी भी स्थर पर ले जिए सिच्छा के सरकार के द्वारा तो इस तरह के होडिंग लगा जा रहे हैं योगी सरकार बे मिसाल साड़े चार साल बे मिसाल मैंडम मैंने आप पहले ही कहा कागजों में जमीन इस तरफ है उसका कोई भी महत्व नहीं है किसी भी इंसान से मैं क्या जहां पर जितने भी लोग खड़े हुए कोई भी बजना यह कह दे कि मैं कुछ हूँ क्या सड़के भी निमनागी सड़के योगी सरकार के द्वारा कहा गया था कि गड़ा मुक्त होंगी तो क्या कहना चाहिए वह पाद में मारूती सिटी रोड है इसमें आप चले जाए गड़ा मुक्त तो देख ठोड़िए पूर तो इस तरह हमने जनतास की राय ली साड़े चार साल में और हमने इन से बात की और हमारे साथ यहां यूवा है वो एकुछ बात करना चाह रहे हैं अब अब अपनी बिदायका जी से कभी मुलाकात नहीं कभी मिले नहीं कभी उनसे कहा नहीं आपने में जाते हैं तो मिलती नहीं है और मनम एक और कॉछी काम बढ़ाता हमें अपने तो मेंने नास्ताम आम आ थे ओआं आध़ उन्हां तो महीं पर एक आदमी साहिं आम दोडुन नहीं आन्ए वाई है स्टाप का ताह आधा उपस कहीं तो तो कैना मतम हम तुम आरे यह यहां बि पीजेपी की सरकार में आपका कोई भी काम नहीं हुआ तो यहां यह युवा मौजूत है यह बहुत ही पीड़े दिखाई दे रहे हैं कि नोंने साब तौर पर दुबारा हमसे बात करके यह कहा कि जो यहां की इस्थानी बिधायका है वो इनके पास आज तक इनके छेत्र में कभी उनकी सुनबाई करने नहीं आई और जब यह जाते हैं उनसे मिलने तो वहां पर तैनात उनके जो रशुकदार हैं उनके जो करमचारी हैं वो साब तौर पर उनसे मिलने नहीं देते और वो खुद मैडम भी वहां मौके पर नहीं मिलती हैं तो यह यह य जन्ता ने पूरा बताया कि के सरय योगी सरकार से कितने खोस और नाखोस हैं.